सर्विस प्रोड़क्टिविटी इसके अंदर इसकी प्रोड़क्टिविटी कैलकुलेट करना इस रेलिटिवली मुच डिफिकल्स दैन वी डू इन मैनुफेक्ट्रिंग इंडिस्ट्री उधर क्योंके एक स्टेंडरडाइज प्रोड़क्ट्स हैं तो आप उसकी ज्यादा अ अथानी के साथ कर लेते हैं इधर जरा डिफिकल्ट हो जाता है अल्दो हमने एक्जैंपल पीछे की है डाट वस फ्रॉम सर्विस इंडिस्ट्री बट इधर जरा थोड़ी सी डिफिकल्ट हो जाती है क्योंके इसके अंदर अगर स्टेंडरडाइज प्रोड़क्ट नहीं है अगर स्टेंडरडाइज नहीं है तो उसके अंदर जैसे मैंने बताया था कि डॉक्टर जो है वो किसी मरीज के साथ पांच मिनिट में उसको वो उसका वो बिमारी वगारा को समझ लेगा और उसकी प्रिस्क्रिप्शन दे देगा और किसी के अंदर वो बीस मिनिट लेगा आदा घंटा लेगा ज्यादा टाइम लेगा तो वो उसकी वज़ा से प्रोडिक्टिवीटी जो है फिर वो हम एवरिज के अंदर चले जाएंगे और उसको इतना हम ज्यादा बेहतर तरीके से नहीं अवैलूएट कर सकते हैं और सर्विस को अगर हम देखें तो इट कंसिच एकनॉमिक सेक्टर अइस होड़ा देखें और अगरी कुल्चर और मौर दें इस तर्विस इंडिस्टरेश अदिस इस लेबर इंटेंसिफ और आटोमेशन इसके लिए बड़ी डिफिकल्ट है ऑटोमेशन करना मुश्किल होता है तो इस लेबर इंटेंसिफ आपको यह फ्रीक्वेंटली जैसे पहले भी बताया था कि फोकस्स अन युनीक इंडिविज्वल एट्रिब्यूट्स एंड डिसायर्ड थीक है उसके जो हर एक एट्रिब्यूट और डिसायर डिफरेंट होता है और इसके लिए सर्विस जो है प्रोवाइट की जा रही है वो डिफरेंट नौइयत की होगी तो उसकी वज़ा से इसके अंदर प्रोड़क्टिविटी में फरक आजाएगा सर्विस इंडिस्ट्री के अंदर और ओल्दो सेम वो क्या कहते हैं फर्म के अंदर काम हो रहा है लेकिन इंडिविज़िज्ट्री की वज़ा से उसके अंदर ठीक ठाक चेंजिज़ आ जाएगे इंटलेक्ट्ट्वल टास्क ज्यादे परोफॉर्म किया जाते है और प्रोफेशनल्स फॉर उसकल उनिवरस्ट्री के अंदर टीचर्स वगार अब प्रोवाइट कार रहे होते हैं सर्वेस डॉक्टर्स हॉस्पिटल के अंदर कार रहे होते हैं और यूजली इस दे टास इस इंटिलेक्चुल नौईयत का होता है और इसको परफॉर्म जो करते हैं ज्यादा तर प्रोफेशनल होते हैं जो के परफॉर्म कर रहे होते हैं इस डिफिकल्ट तो आटोमेट और इसी वज़ा से इसकी प्रोडेक्टिविटी भी मैजर करना डिफिकल्ट हो जाती है जहां आप आटोमेशन लियाएं तो उसके अंदर आपका वो जो टास्क है वो एक ही स्टैंडर्ड का परफॉर्म होगा आटोमेशन की वज़ा से अगर हुमन बिंग इन्वाल है तो उसके अंदर फरक आ सकता है एक टास्क जल्दी हो जाए एक देर से हो जाए डिपेंडिंग अपाउन एक जो वो वरकर है उसका वो दिन कैसा गुजर है अगर वो दिन बहुत टायड है तो उसकी प्रोड़क्टिविटी गिर जाएगी घर में आलाद ठीक नहीं थे उसकी वज़ा से मेंटली वो ही इस अपसेट प्रोड़क्टिविटी गिर जाएगी तो उसकी वज़ा से प्रोड़क्टिविटी के अंदर फरक आ सकता है automation में नहीं आता हरा automation में सेम चीज चलेगी रोड़ोट्स है वो सेम असाब से काम करेंगे उसको कोई उस किसम की वो जो है जो आप कहलें कि mental tiredness है या physical tiredness है वो रोबोट उसमें वो चीज नहीं effect करेंगी तो उसकी वज़ा से वो बिलकुल सेम चीज की production हो रही होगी, तो इसलिए automation नहीं हो सकती, तो service के जो productivity है, service industry में वो usually different customer to customer, different productivity consider होगी.